कभी आपने सुना कि सरकार के लोग की उठके माफी मंगो माफी मंगो बोलके गड़बड़ करके सदन खतम कर देते हैं कभी हुआ ऐसा तो वो खुदी कांस्लिशन को नहीं मानते हैं रहोरी नगरी चोपट राजा भोले चाल रहा है यह एक अड़िच्व देश में डमाकरिसी बचेगी नहीं और आइस्ता आइस्ता डिक्टेटर सीट के तरब यह जा रही है। दाल में कुछ काना है। गांडी परिवार के लोग जब करते हैं भारत जोडने का काम करते हैं तो उनको आप डिस्कॉलिफाय करते हैं जो सव्धुकास को मारता है उसको 16 दिल देकर बाहल करके सदम मिलाते हो और जो देश के लिए लड़ता है मरता है उसको आप गांडी परि देखो हमने को नहीं मानते हैं डिटेल आपके पास दिया है वो खुद नहीं मानते हैं कभी आपने सुना कि सरकार के लोग ही उठके माफी मांगो माफी मांगो बोलके गड़ पड़ करके सदन खतम कर देते हैं कभी हुआ ऐसा तो वो खुदी कांस्यूशन को नहीं मानते है डेमोकरसी को नहीं मानते लोगतंत्र को नहीं मानते और एक नहाए और दूसरे को दूसरा नहाए यह राहूल जी का एक ही उदान बस है चली पचास लाग करोड का बज़ेट तोरल बारा मिनिट में पास किया गया और वो हमेशा कहते गए कि अपोजिशन पार्टी को इंट्रेस्ट नहीं है वो डिस्टबंस लेकिन डिस्टबंस तो रूलिम पार्टी से हुआ और जब कभी हम बोलने के लिए उड़ते थे और हम नोटीस देते थे नोटीस की चर्चा के माईज़र करते थे तब यो हमको बोलने नहीं देते थे और ऐसी पहली बार हुआ मैं भी अपने जीवन के 52 साल समाप करके 53 साल में कदम रखा हूँ चाहे असंबली में हो चाहे पार्लमेंट में ऐसा कभी नहीं देखा मैं पांच साल लोकसभा में था अपोजिशन लीडर ऐसा वक्त कभी नहीं है और यहाँ पर दो साल से मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पर खुदी वोलीड बार्टे के लोग ही दिस्टर करते हैं और इसका उद्धेश यही है जो हमने मुद्धे उठाए हैं खास करके आदामी के इश्यू पे सारे 18-18 पार्टियां एक होके एक कौमन मुद्धा था कि आदामी को इतना महत तो क्यों दिया जा रहा है और आदामी की संपत्ति केवल ढाई साल में बारा लाग करोड कैसी बनी और सरकार से पैसा लिए यलाईसी से लिए बैंकों से लिए सरकार का पैसा और पब्लिक सेक्टर की संपत्ति उन्होंने खरीदा यानि पैसा भी सरकार का और संपत्ति भी सरकार की तो उसको अमीर बनाते गए बनाते गए ढाई साल में इतनी बड़ी संपत्ति वाला आदमी देश में या भी देश में कोई नहीं होगा शायद और मुझे अवर एक इसका सरकार इतना जो खासकर मोदी जी जो बड़ावा दे रहे हैं इसका मतलब क्या है तो ये की कैप्तिनिस्ट को इतना सबसंपत्ति सरकार की क्यों दे रहे हैं एरपोर्ट हो पोर्ट हो रोर हो हवा में उड़ने वाले हवाईजाज के अड़े हो तो ये सारी चीज़े जमीर भी नहीं छोड़ी रेल भी नहीं छोड़ा पोर्ट भी नहीं छोड़ा ये जो है इस की सारी संपत्ति जो गरीब लोग LIC में पेशे डाले हैं बैंक में डिपॉसिट किये हैं वो पूरी संपत्ति उनको देकर सरकार के सारे संपत्ति को खरी रहे हैं यह हम वहां उनको पूछना चाहते थी और दूसरी चीज राहूल गानी जी लोकसभा में एक उन्होंने पूछ था कि आदामी की संपत्ति इतनी बड़ी केवल धाई साल में तो एक कर्षा बढ़ा इसका विवाण दो इसकी चर्चा हो तब उन्होंने यह यह कहा कितने बार आपके साथ वो फौरें को फौरेंट्रिक में आये आपके साथ कहा का उनकी मुलाखात हो गई जिन जिन देशो में आप गए हैं आप जाने से पहले किन-किन देशों में उन्हों आपसे पहले जाकर आपसे मिले और किन-किन देशों के प्रदान मंत्रियों से यह वहां के बिजनेसमेंट से यह वहां के मंत्रियों से मुलाखात किये और आपके वजह से उनको कौन सा आडर मिला कैसा मिला यह सारे डीटेल यहां पर चर्चा होना चाहिए इसलिए हम जेपीसी की मान कर रहे थे जॉइंट पार्लमेंट कमिटी की इसमें कोई उनको मुक्सान तो होने वाला नहीं था क्योंकि उनको टू-थोर्ड मेज़र्टी है हाउस में लोकसभा में राजसभा में भी उनकी मेज़र्टी है जब कमिटी कांस्टूट होती है तो मेज़र्टी मेंबर्स आपके रहते हैं इसके बावजोद आप जेपीसी कांस्टूट करने को क्यों डर रहे हों यह हमारा पहला सवाल है मेंबर तो आपके ज़्यादा होते हैं लेकिन हमको एक फाइडा होता है कि जॉइन पार्लोमेंटरी कमीटी कांस्टूट करने से सारे दस्ताविस खागजाद डॉकुमेंट एक्जामिन करने के लिए अपोजिशन पार्टियों को एक मोखा मिलता है इसलिए और वो एक ट्रांस्परेंसी उसमें रहती है तो इसलिए हमारी मांग थी उसको उन्होंने नकारा और उसके बारे में तो कुछ भी कहने को तयार नहीं है इसलिए ये मुद्धे जो रावल जी ने उठाये थे उसको उन्होंने अलग करके दूसरा ये इशू डायेट करने के लिए उन्होंने माफी माँगो माफी माँगो तुम यूके में जाके आईसा बोले ये करे वो करे ये अरे यहाँ सवाल है पार्लिमेंट का यहाँ सवाल है घोटाले का यहाँ सवाल है जो जिसने देश की संपत्ती को लूटा गलत तरीके से अपने शेर्स को बढ़ावा दिया और छोटे-छोटे शेल कंपनीज बनाके करणोर होते उसमें लिए इसका सवाल है कि डाल में कुछ काला है कुछ संबन्द उनके ऐसे होंगे जिस वज़े से ओ जेपीसी करने के लिए तयार नहीं है और तीसरी बात कि प्रदान मंतरी खुद सदन में रहते सदन जब चलती है तो धोरे पर रहते है सदन जब चलती है तो एलेक्शन प्रचार मिचाते है ऐसा कभी नहीं हुआ कोई भी नहीं की है ऐसा कभी एकादा कोई अर्जेंट वर्क है तो तब एक दो बिन के लिए जाते है लेकिन हमारे प्रदान मंतरी तो जैसा वो कहते हैं कि सुब्रमनें सारी दुनिया का चक्कर लगाया और उसके बाद भी उसको जो मिलना था नहीं मिला तो गनपती को मिला इसा भूलते है तो कि गनपती बैटे से के बैटा और वो बोला तो सारी दुनिया यां शेंकर के पास पारवती के पास है तो तुम तो दुनिया भर फिर क्या है मैं तो यहीं बैटाओ तो इनका उद्वेश क्या है कि भाहर फिर जा रहते हैं लेकिन पार्लमेंट में जो अंसर देना, लोकों को बताना और लोकों के लिए जो डेवर्प्मेंट काम करना इसके बारे में वो तवज्जु नहीं दे रहे पुराने रेल गाड़ियों को नए इंजिन लगा के हर जगे हरी जन्डी फिराती अरे महीं तो एकी साल में 27 प्रेंट चोड़ों को और वश्नो देवी को और उसके बाद हमारे राजस्तान में अजमर को हमने कभी हरी जन्डी लगा कर प्रचार नहीं किये वही पर वही इसमें अब दिली से हरी जन्डी एक भाशन मंगलोर को हरी जन्डी एक भाशन और चने होंबे से हरी जन्डी भाशन बोपल एक अरे एक रेल छोड़ने के लिए आपकी ज़रुत है, वहां का एंपी है, वहां का इंचार्ज मिनिस्टर रहता है, लेकिन इनों जाके प्लाटपॉर्ट में लंबे करके, दूसरे कोई काम नहीं किये, मैं एक ही स्पीड से इतना काम, क्या पट्री भी आप ही डाले देख्या? अईसा कोई एक नया योजना करके अगर दूसरे के पीर पंजा हमने किया था, पट्री भी डाली थी, चैनल भी कोदा था, अरुना चलका हमने किया था, लेकिन इनको हमेशा आदत है कि अपना इनोग्रेशन होना, भाशन होना, अब भाशन से पेट नहीं बरता, लोगों को राशन की भी जरूरत होती है उसके तरफ ज्यान देओ ये हमारा कहना था और चौती बात ये है कोई खाच करके राहूल गांदी जी के बारे में इसलिए बोलना हूं जो हिंडन बर्ग रिपोर्ट के बारे में उन्होंने अपनी बात रखी थी उनको डिस्कॉलिफाई एक सुरत के कोड के ओर्डर से दो साल की जो सजा हो गई थी हुई है उसको इतना लाइट्मिंग स्पीड से उन्होंने दिस्कॉलिफाई कर दिया मैं आपको एक केस बताता हूं अपने इसका गुजरात का एक गुजरात के एक MP ने जिनका नाम है विजेपी के अम्रेली अम्रेली MP नारायन भाई कचाडिया उनको तो लोकल कोर्ट ने तीन साल के लिए कन्विक्ट किया लेकिन डिस्कॉलिफाई नहीं करें इमीडिये की फिर उसके उन्हें ने क्या किया था एक सेडुकाश डॉक्टर्स को 20 लोग जाके तमाचा मारे उसको गालियां दिये हमने फोन किया था तुम नहीं उठाए और वो विचारे का अफराद कुछ नहीं था कि वो दूसरे पेशेंट को देख रहा था और फोन साइलेंट में थी तब उन्होंने खुद आकर उसके उपरा हमला किया जब तीन साल का उसका कन्विक्शन हुआ तो सेशन कोर्ट में उसको जो सेंटेंस नीचे दिये ते वही अफेल्ड की है उनका अपिल रिजेक्ट हुआ फिर उसके बाद में वो हाई कोर्ट में चले गए वहां भी वो रि माफी मागना यह उन्होंने खा याने कन्विक्टेड उसको 16 दिन का टाइम भेते हो लाइटनिंग स्पीड में उसके अपील डिस्पोज आप करते हो और हम यहाँ पर अपील डालते हैं तो उसको एक महिने का टाइम एक्स्टेंशन दे रहा तो ठीक है हम कोई जुडी सीक् कंप्लेंट नहीं करना चाहते हैं जो भी उन्होंने कहा है उसका स्वागत करते हैं हम लड़िंगे कानून के तो सरी लेकिन आप देखिए एक आदमी को तीन साल की सजा होती है उसका डिस्कॉलिफिकेशन नहीं होता है इमिडेटली और एक राहुल गांदी जी को दो साल की सदा होती है डिफेमिशन केस में क्रिमिनल केस में नहीं तो उनको आप लाइटनिंग स्पीड में डिस्कॉलिफिकेशन निकालते हैं तो यह देमोकरसी है अगर कोई नहीं हमारे देश में रूल्स के मताबिक कांस्टूशन के मताबिक बिजनेस अडवाइजरी कमीटी के मत अगर नहीं चल रहे है पार्लमेंट अगर कोई कहे तो यह गुना है और यह दिखता है लेकिन मुझे मालूम नहीं इसको इस डंच से हमारे मेडिया के दोस्तों लेते हैं तो मैं इसको ज़्यादा बुलने नहीं जात और इनकी जो यह हो गई कि 23 मार्च को कूर्ट ने ओडर दिया 24 को लोगसभा सेक्रेटरेट में आया और 28 को लोगसभा सेक्रेटरेट में नोटिफिकेशन निकालके यहां तक बोला कि राहुल जी अपना रेसिडन्स भी खाली कर दो यह है नहाए इसके लिए हम लड़ रहे हैं नहाए के लिए लड़ रहे हैं डिमोकरसी के लिए लड़ रहे हैं समिधान के तहें चलो इसके लिए लड़ रहे हैं और हमने जो कानून बिजनेस अड्वाइजरी के जो बिजनेस रूल्स होते हैं उसके तहें तम चल रहे हैं लेकिन मोधी सरकार उसके तरह चलना नहीं चाहती है और हमारे मुद्दे बहुत थे और एक कुछ सुला दिन तक फिलिप मिलता है और तीन साल की सजा होने के बाद वो बीजीपी का मिंबर रहने से उसका कोई संधान में स्पीकर लेते ना कोई लेते तो इसलिए दोस्तों हम आपके पास आ रहे हैं क्योंकि बार-बार हमको यह कहा जा रहा है कि अपोजिशन के लोग सदन चलने नहीं दे रहे हैं कि चोर उल्टा कोतवाल को डाटे यह बात है अरे हम अंदर आते जब मैं नोटिस पढ़ता हूं तो अभी ऐसा पेपर लेता हू तो उडर से माफी माँग और कैसा मंगते हो तो डिस्कॉलिफाइद होके है अच्छा वो रहाज सभा मेंबर भी नहीं है तो लोग सभा के मिंबर है आप क्यों उटाते हैं नहीं सरकार में चल रहा है तो इसलिए मैं तत्य सामने रख रहा हूं हम पूरा कौपरेट करने के लिए सारे मेंबर तयार थे, तयार है, देश के हित में जो भी चर्चा करना चाहते हैं, उसके लिए हम पूरे लोग सतर खोके बड़े थे, लेकिन सरकार का मन्शा ये था, ये पूरा बजेट सेशन वाशोग करना, तो उन्होंने अपना काम किया, ये attitude को मैं कंडन करता हू अगर ये attitude रहा, इस देश में डमाकरसी बचेगी नहीं, और आइस्ता आइस्ता डिक्टेटर सीट के तरफ ये जा रही है, चुप, आपको कोई subject नहीं है, इसलिए काई गांधी परिवार, गांधी परिवार, तो ना मिनिस्टर बने, ना प्राइम मिनिस्टर ने, और गां गांधी परिवार, गांधी परिवार, गांधी परिवार, तो लड़ते रहते हैं, मजा तो दूसरे लोग कर रहे हैं